नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने फोन की गैलरी के किसी भी फोटो या डाकुमेंट्स को किसी के जीमेल एकाउंट पर अपने फोन की गैलरी से डारेक्ट कैसे भेज़ सकते हैं इसके लिए आपके फोन में जीमेल option है उसे open कर लीजे मेरे में यह देखिए photos है तो मैं इसे open कर लेता हूँ open करने के बाद यहाँ पर देखिए date wise आपको photo देखेंगे तो आपको यहाँ पर नीचे देखिए album है album पर आपको select कर लेना है उसके बाद all पर select कर लेना है all पर select करने के बाद जितनी भी फोटो आपके मोबाइल में है सभी फोटो यहाँ पर आ जाएंगी तो आपको जिस भी फोटो को भेजना है उस फोटो को आप सेलेक्ट कर लेगी है यहाँ से चलिए मैं इस फोटो को सेलेक्ट कर लेता हूँ select करने के बाद यहाँ पर नीचे देखिए आपको कई option देखने को मिल जाएंगे तो यहाँ जो पहला option है send का है इस पर आपको click कर लेना है अब यहाँ पर देखिए आपको कई सारे app देखने को मिल रहे हैं यहाँ पर देखिए फ्राम फ्राम पर दीए होगी आपकी Gmail आइडी टू पर आपको जिस Gmail आइडी पर भेजना है उसको यहाँ पर टाइप कर देना है चलिए मैं यहाँ टाइप कर देता हूँ आप यहाँ पर देखिए हमको जिस Gmail अकाउंट पर भेजना था उसको मैंने टाइप कर दिया टाइप करने के बाद यहाँ पर जो अईरो दिख रहे इस पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखे टू पर भी आ गया यदि आपको और Gmail आईडी पर भेजना है तो यहाँ पर और भी आड़ कर सकते है उसके बाद यहाँ पर देखिए आपका जो फोटो आप सेलेक्ट किये हैं वो फोटो दिख रहे हैं आप यहाँ सब्जेक्ट में कुछ भी लिख सकते हैं आपको जो भी लिखना है लिख दीजे मैं फोटो लिख देता हूँ ठीक है उसके बाद आप यहाँ पर देखिए जो आपको यहाँ पर आईरो दिखाई दे रहे इस पर आपको क्लिक कर देना है तो इस तरह से आपकी फोटो उस जीमेल अकाउन पर सेंड हो गए तो चलिए सबसे पहले हम जीमेल को अपने ओपन कर लेते हैं और देखते हैं कि सच में भेजी गई है कि नहीं भेजी गई है तो दोस्तों इस तरह से आप अपने गैलरी के फोटो को डारेक्ट किसी के भी जीमेल पर भेज सकते हैं वीडियो इन्फरमेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें